तो भगवान शंकर को श्रावन प्रिय है एक कारण कहा कि मन्थन में जो विश निकला उस विश का पान किया और भगवान देवताओं ने मिलकर भगवान शंकर का जल्विशिक किया दूसरा करण कहा माता सती ने शंकर को पाने के लिए श्रावन के मईने में सबसे ज्यादा साधना करी है और क्या करता माता सती ने एक बालू का मिठ्टी का शिविलिंग बनाती थी प्रती दिन शिवलिंग का निर्मान करती थी और शिवलिंग का निर्मान करकर उसकी पूजन करकर अर्चना करकर उसका विसर्जन करती थी सती माता और माता सती का नियम ता भगवान शंकर को पाने के लिए शिवलिंग का नियम तो हमारे यह शिव महा पुराण में लिखा है कि पार्थिव शिवलिंग का निर्मान होना चाहिए और पार्थिव शिवलिंग का निर्मान करना है तो उसके लिए वंदन करा गया ब्रहम काल मट्टी के श्विलिंग का निर्मान करें और शुद्र काली मट्टी के श्विलिंग का निर्मान करें कितना बड़ा श्विलिंग बनाना चाहिए अगर हम पार्थिव श्विलिंग का निर्मान कर रहे हैं या हमारे घर में हम कोई मूर्थी को विराजमान कर रहे हैं तो उ बस इतनी बड़ी मूर्ती घर के अंदर होना चाहिए चाहे वो लड़ू गोपाल की हो चाहे वो दुर्गा भवानी की हो चाहे वो राम जी की हो संकर जी की हो कृष्ण की हो जिसकी रखना हो इतनी बड़ी मूर्ती घर के अंदर होना चाहिए क्यों इससे बड़ी अगर मूर् मूरती है जितनी छोटी होगी उतनी सेवा कम करना पड़ती तो मूरती जितनी छोटी होगी उतना सुख प्रदान करें उतना उतना अनंद देगे पर श्रावन के महिने में यदि आप रोज शिविलिंग नहीं बना सकते तो पूरे महिने में एक बार शंकर का शिविलिंग का पार्थिव शिवलिंका निर्मान करना चाहिए जरूर करना चाहिए और पार्थिव शिवलिंका निर्मान करकर उसकी अराधना उसकी अर्चना उसकी पूचन करना चाहिए से नमस्षिवाय जब भी निर्मान करें किसी थाली में हैं जिस पर में जिसमें भी आप निर्मान कर रहें उस पार्थिव श्विलिंग को बनाने से पहले उसकी अंदर पात्र के अंदर एक बेलपत्र क्या है आपको कृहां कल कहा था बेल पत्र का व्रक्ष माता पार्वती के नैन अश्रू से प्रगट हुआ है और रुद्राच्य का व्रक्ष शंकर भगवान के नैन अश्रू से प्रगट हुआ तो बेल पत्र रखकर फिर उसके उपर शिवलिंग का निर्मान करें फिर उसके उपर शिवलिंग करें उसका लाब आनंदित होगा उसका सुकानंदित हो वो आनंद फल देने वाला होगा एक हिए All के लोग शिर्य ठाली में शिविलिंग बना दिते हैं माता पार्वति के हस्त कमल पर शिविलिंग का निर्मान है महाना हाज के सो सुख देने के ग intéенты तो वगवान शंकर के शिवलिंग का निर्मान करे माता सती ने भी किया यही श्रामन के महिने में माता सती शंकर वगवान के शिवलिंग का निर्मान करती है पूजन करती है अर्चना करती है फिर शाम के समय उस शिवलिंग को मस्तक परश करकर जलाशे में, कुंड में, जल में, बावडी में, कुए में, तलाब में उसका भी सर्जन करते है मा दूसरा करण कहा सती शंकर को इसी श्रावन में रिजाई थी इसलिए शंकर को श्रावन अतिप्री है कि पहले आती है नौमी फिर आवेगी एकादशी देव सोनी पहले नवमी तिठी के दिन करकर भगवान श्व के मंदिर में बेटकर भगवान शंकर की अराधना करकर भगवान विश्णू लच्छमीजी के साथ अपनी सत्रष्धि का कारभार चार महिने के लिए संकर जी बंडरिया नौमी के दिन और एकादशी के दिन से देव सोनी एकादशी के दिन जब भगवान सोते हैं उस दिन से भगवान संकर पूरे कारेभार को देखते हैं पूरे कारेभार जब कारे भार सोपा गया भगवान शंकर सश्टी का संचारन करने लगे तब भ्रह्मा और विश्णु ने आकर शंकर जी की अराधना यही श्रावन के महिने में करी थी कि आपने पूरा कार्य अच्छे से समाला इसलिए शंकर को श्रावन अतिप्रिय है यह तीसरा कारण है शंकर को श्रावन प्रियता का अब शिव महापुरान की कता करे यह कि शंकर को श्रावन प्रियत चोथा कारण वर्णन करा कि यह कारण भगवान शंकर की अराधना माता पारवती ने बाल्य पन से करी खूब करी खूब दिल से करी बगवान संकर